तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ गौतम सिटी के मोस्ट वांटर क्रिमिनल आविड एंड एक ए टूफेस के बारे में और इस वीडियो में हम जानेंगे टूफेस के इंट्रस्टिंग 12 फैक्स जिसमें की हम कवर अप करेंगे उसके कुछ पास की चीजें और उसके कुछ हि जालत है और जैसन टोड के वाल के और नहीं बलके खुछ टूफेस था और बैडमेंट को यह बात पता थी बट वह जेसन को नहीं बताता और इसके बाद जैसन तोड़ तूफेस को पकड़ कर उसे मानने वाला होता है कि जेसंग को बैडमेंड के सका एथिक्स याद आ जाते हैं और वो तूफेस को पुल्स के हवाले कर देता है ताकि लौ उसे सजा दे और जेसंग के साथ जस्टिस हो तो एक बार एक फिलम के सेट पर एक्टर पॉल सलोनी के साथ एक एक्सिडेंट हो जाता है जिसमें कि उसका फेस हाफ बन हो जाता है और सेम टू सेम टू टू फेस की तरह बन जाता है और इसी एक्सिडेंट के डिप्रेशन में जाकर एक्टर पॉल पुद को टू फेस समझने स्कूल में एक और सूपरहिरो ने अपनी लॉग की स्टड़ी करी है जो की है मैट मडॉक एक डियर डेविल जी हां मार्वल का डियर डेविल और ये वेंट हुआ था मार्वल एंडीसी के क्रॉसओवर डियर डेविल बैटमैन आए पॉर एन आए क्रॉसओवर में हाविदर टू-फेस बनने के बाद क्राइम करने स्टार्ट कर देता है और गॉथम सिटी का एक वंटर क्रिमिनल बन जाता है और टू-फेस की तरह उसकी वाइफ गिल्डा डेट भी एक क्रिमिनल निकलती है जो की गॉथम सिटी में ऐसे हौलिडे किलर के नाम से जानी जाती ह और उसे holiday killer इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो सिरफ holidays पे ही murder करती थी और वो murder भी एक mysterious gun के साथ करती थी और murder जिन लोगों का करती थी वो Gotham City के बहुत ही बड़े लोग और बहुत बड़े criminals थी Number 5 जादातर लोग यही सोचते हैं कि Harvey Dent का face जलने के बाद Harvey two face बनकर crime करने लगता है बट actually में असलियत कुछ और है reality में Harvey Dent and two face दोनों अलग-अलग personalities है I mean to say कि person same है बट personality दो है which means Harvey Dent has a separate personality disorder just like Marvel's Moon Knight Number 6 Batman Annual issue 14 में ये reveal हुआ कि Harvey Dent एक child abuse का शिकार रहा है बच्पन में Harvey Dent के फादर Harvey के साथ एक कोईन लेकर एक गंदी गेम खेलते थे जिसमें की टॉस करी जाती थी कोईन के साथ और अगर head आया तो Harvey को मार पड़ेगी और अगर tails आया तो Harvey को मार नहीं पड़ेगी और कुछ टाइम के बाद Harvey को ये पता चलता है कि कोईन की दोनों ही साइड पर सिर्फ head ही था यानि कि Harvey को हर रोज मार पड़ती थी और वो ही सेम कोईन आगे चलकर टूफेस अपने crimes के लिए यूज करता है और यही कोईन रूट बनता है Harvey Dent की सप्लीट परसनेलिटी का अपने कुछ comics issue के बाद Two-Face DC Comics में दिखना बंद हो गया और पूरी तरह से गाय भी हो गया वो भी पूरे 20 साल के लिए तो 20 साल तक Two-Face DC Comics में नहीं दिखाई दिया और इसका reason था Comics Code Authority जो कि Comics के character को पास करती है कि वो kid friendly है या फिर नहीं तो Comics Code Authority ने Two-Face को two terrifying and two violent character बोलकर not kid friendly अनौंस कर दिया और इसके बाद Two-Face के उपर ban लग गया और फिर पूरे 20 साल बाद जब policies change होई तो Two-Face ने दुबारा अपना comeback किया DC Comics में नमबर 8 Two-Face अगर Batman से ज़्यादा किसी से नफ़त करता है तो वो है Robin और Robin से मेरा मतलब सिर्फ एक Robin नहीं बलकि सबी Robin वो सबी Orphans जो कि Robin का mental carry करते हैं Two-Face उन सबी से बहुत ज़्यादा नफ़त करता है जैसे के Dick Grayson, Jason Todd and Tim Drake Two-Face इन सब Robin से बहुत ज़्यादा नफ़त करता है और इन्हें मारने एंट्रिक करने के always plans मनाता रहता है नमबर 9 Two-Face एक ऐसा villain है जो की अकेले काम करना पसंद करता है और आलमाज सबी crimes वो अकेले ही करता है और Two-Face ने अपनी crime life में सिर्फ तीन ही टीम्स के साथ मिलकर काम किया है और वो तीन टीम्स हैं Injustice League, Injustice Gang and Underground Society नमबर 10 Two-Face सिर्फ गंस के साथ ही fight नहीं करता गंस के लावा Two-Face बैटमें की तरह hand-to-hand combat में बहुत ज़ादा expert है और इसके अलावा जो सबसे special बात है Two-Face में वो ये है कि Two-Face एक्स्प्लूजिव में बहुत ज़ादा heavy knowledge रखता है और Two-Face सिर्फ domestic चीज़ों से ही coffee dangerous bombs बना सकता है प्लास Two-Face को chemical की भी बहुत ज़ादा knowledge है अपने appearance के 20 साल तक बैन होने के बावजूर दी Two-Face बहुत सारी DC Comics में आज तक appear हो चुका है और अगर बात करें Two-Face की comic book के total lifetime appearance की तो आज तक Two-Face total 216 comics books में appear हो चुका है वो भी as a major character तूफेस एक बहुत unique and amazing character है and Two-Face को भी उन्ही सेम दो animators ने create किया है जिन्होंने की legendary Batman को create किया था और वो दो creators है Bob Ken and Bill Finger और Bob Ken and Bill Finger वो दो creators हैं जिन्होंने की हमें Batman and Two-Face जैसे amazing characters दी हैं तो यह था top top facts about Two-Face I hope you like the video and if you like the video then please hit like button and if you are new here then please subscribe to my channel और मैं इसी तरह Marvel and DC की वीडियो से लेकर आता रहूंगा तो आप next किस DC के Supervision के facts जाना चाहते हैं नीचे बताना जरू कमेंट सेक्शन में और मैं जल्दी से जल्दी उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा and now I will see you in my next video till then bye bye हुँ है हुँ है